बैठे हैं, किसी ऐसी जगह पे बैठे हैं जो कि पब्लिक प्लेस है और वहाँ पर police आकर के उनको परेशान करना शुरू कर देती है, उनको अरेस्ट कर ले या पैसे की डिमांड करे तो वो किस प्रकार से गलत है, कहाँ तक गलत है, इसके बारे में ज़रा समझें। तो police की पावर के बारे में पहले समझ लेते हैं, आपको पूरी की पूरी जो स्थिति है वो क्लियर हो जाएगी। police अगर couple को परेशान करती है, girlfriend boyfriend को परेशान करती है, तो उनके कौन से कानूनी अधिकार हैं, ये समझने से पहले police की पावर को हम समझ लेते हैं। police अरेस्ट तब कर सकती है जब कोई कॉग्निजेबल ऑफेंस हो, कोई सीरियस ऑफेंस हो, वहां पर वो विदाउट इन्वेस्टिगेशन भी आपको अरेस्ट कर सकती है। उसका पर्पज़ ये होता है कि आप कुछ ऐसा काम ना करें जिससे समाज को या किसी अन्य को ऐसा नुकसान झेलना पड़े या गवर्नमेंट की पब्लिक प्रॉपर्टी को कुछ ऐसा नुकसान झेलना पड़े जो कि गलत हो। तो ये सारे प्रिकॉशनरी मेजर्स की वजह से police को ये पावर दी गई है, वो ज़रूरी भी है। और जो पावर दी गई है वो 149 जो सेक्शन है और 153 क्रिमिनल प्रोसीजर कोड जो प्रक्रिया है 1973 का जो कानून है वहां पर दी गई है। यहां पर भी यही बात कही गई है कि police केवल और केवल जो कॉग्निजेबल ऑफेंसेस होते हैं वहां पर अरेस्ट कर सकती है। लेकिन बहुत ज़्यादा कंडीशन वैसी हो जाती है क्योंकि police वाले अपने आप को बाहुबली से कम समझते थोड़ी ना है, उनके पास तो बहुत सारी ताकत है ऐसी जो भारत के प्रधानमंत्री और प्रेसिडेंट को दी गई है। police वाले कई बार ऐसा समझते हैं कि इतनी ताकत उनके पास में भी है। बेवजह की गलतफहमी है, ऐसी कोई बात भी नहीं है। police को केवल और केवल संविधान के द्वारा ही नहीं, जो क्रिमिनल प्रोसीजर कोड है उसमें यही पावर दी गई है कि जहां पर कॉग्निजेबल ऑफेंस है वहीं पर अरेस्टिंग हो सकती है, उसके अलावा अरेस्टिंग नहीं हो सकती। अब झूठा मुकदमा तो बना ही सकते हैं, जी हाँ। तो इस बात को ध्यान में रखें तो एक और सेक्शन जो है सेक्शन 165 वो ध्यान में रखता है जहां पर police को पहले इन्वेस्टिगेशन करनी चाहिए, ग्राउंड्स प्रॉपर है तब अरेस्टिंग करनी चाहिए। लेकिन ऐसा होता कहाँ अपने देश में। वापस से यदि police आपको परेशान करती है वो भी बेवजह, पैसे मांगती है वो भी बेवजह, तो मैंने आपको पावर बता दी police की केवल और केवल जो तीन पर्टिकुलर सेक्शन है वहां पर police को पावर दी गई है कि वो कब अरेस्ट कर सकते हैं कॉग्निजेबल केसेस में, 149, 153 और सेक्शन 165 क्रिमिनल प्रोसीजर कोड 1973 काफ़ी ज़रूरी है। उसके बावजूद यदि police आपको परेशान करे, आपसे पैसे ऐंठने की, being a couple, girlfriend boyfriend relationship में अगर आप बैठे हैं कहीं पे ऑब्सेनिटी नहीं करते हैं जो कि 294 आईपीसी के दायरे में नहीं आती है, तो उस कंडीशन पर आपको डरने, घबराने, चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। क्यों? क्योंकि भारत का संविधान अब आपको बचाने के लिए आ जाता है। भारत का संविधान आर्टिकल 19, अनुच्छेद 19, 20 और 21, 19, 20 और 21, ये आपको प्रोटेक्शन देता है जहां पर इलीगल अरेस्ट आपका ना हो सके और आपके बचाव में रेस्क्यू करने के लिए ये जो भारत का संविधान है और ये कानूनी जो आर्टिकल 19, आर्टिकल 20 और आर्टिकल 21 है वो आपको प्रोटेक्ट करते हैं। उसके बावजूद यदि आपको अरेस्ट कर लिया जाता है या इलीगल डिमांड की जाती है तो आप डायरेक्टली रिट पिटीशन डाल सकते हैं, आपको किसी लोकल कोर्ट में जाने की फिर आवश्यकता नहीं होगी।
आप डायरेक्टली जा सकते हैं कहाँ पर, हाई कोर्ट में, under article 226 constitution of India high court में शिकायत कर सकते हैं, जिसे हम रिट पिटीशन कहते हैं। और अगर आपको डिटेन कर लिया, अरेस्ट कर लिया, तो उस कंडीशन पर आप हेबियस कार्पस भी प्रोड्यूस कर सकते हैं। अगर आपको डायरेक्शन चाहिए कि भाई आपको गलत अरेस्ट किया और जिसने भी किया उसके खिलाफ एक्शन होना चाहिए और हाई कोर्ट एक्शन ले या सुप्रीम कोर्ट एक्शन ले, तो आप डायरेक्ट जो आर्टिकल 226 कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया है वहाँ पर जो रिट ऑफ मेंडमस है उसका इस्तेमाल करके भी जो दोषी हैं, अपराधी हैं, police वाले, आप उनको सजा दिलवा सकते हैं। जी हाँ, और अगर सुप्रीम कोर्ट के दायरे में आप जाना चाहते हो तो आर्टिकल 32 आपको इस बात की इजाज़त देगा और आपको मदद करेगा। किसी को अरेस्ट कर लिया और अरेस्ट इलीगल अरेस्ट है तो उस कंडीशन पर habeas corpus 226 constitution of India, article 32 constitution of India supreme court के लिए मान्य रहेगा और आपको इलीगल डिटेंशन से बचाने के लिए कानूनी प्रावधान काफ़ी काम आएंगे। तो डरने की, घबराने की, चिंता करने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है तब तक जब तक आप किसी पब्लिक प्लेस में ऑब्सेनिटी ना करें। ऑब्सेनिटी मतलब अभद्रता का व्यवहार, वहाँ पर जिससे दूसरे लोगों को इनकन्वीनियंस हो, उनको देखने में अभद्र लगे, क्योंकि वहाँ बच्चे भी आते हैं, बूढ़े भी आते हैं, नौजवान भी आते हैं, सब आते हैं। तो आपको इस बात का ध्यान रखना है कि किसी को आपके एक्ट से तकलीफ़ ना हो, परेशानी ना हो। और अगर ऐसी तकलीफ़ या परेशानी नहीं होती है तो आपको किसी भी तरह से कानूनी तौर पर police या कोई अन्य संगठन या इंडिविजुअल आपको परेशान नहीं कर सकेगा। ये भी ध्यान में रखना है कि आपकी उम्र 18 साल से ऊपर हो। क्यों? क्योंकि लड़की की अगर 18 साल से कम उम्र है तो आपको और भी ज़्यादा परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। तो इस वजह से हमेशा ध्यान रखें, कोई भी गैर कानूनी काम अपने आप से आप ना करें। और यदि कोई आपको अपनी ताकत, जैसे मैंने police के बारे में बताया, कोई संगठन अगर आपको है परेशान कर रहा है, तो उस कंडीशन पर भी आपको चिंता करने, घबराने और परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। जो मैंने आपको संवैधानिक दायरे में।